लाडो अपनी माँ बाप की इकलौती संतान थी और उनकी बेहद लाड प्यार ने उसे बिगाड़ रखा था।
मम्मा, मैं थोड़ी देर के लिए नदी पर जा रही हूँ। बेटी, पापा को आ लेने दो तो फिर मैं खुद आपके साथ चलूँगी। मम्मा, मैं अकेले ही चली जाऊंगी, मैं बच्ची नहीं रही। आप अब बच्ची नहीं रही, इसीलिए तो मैं कहती हूँ जमाना बड़ा खराब है, अकेले घूमना सही नहीं है।
लाडो अपनी माँ की एक भी बात सुने बिना ही वहाँ से चली जाती है।
अरे लाडो, मैं कब से इंतजार कर रहा हूँ, इतनी देर कहाँ हुई?
क्या करूँ, जब भी घर से निकलती हूँ मम्मा सौ सौ सवाल शुरू कर देती है।
तो क्या शादी की बात की तुमने मम्मा से?
नहीं, अभी नहीं।
तो क्या मैं बात करूँ? और तो कोई है नहीं मेरा।
ना बाबा ना, मैं खुद बात करूँगी।
लाडो की मम्मी, लाडो कहाँ है?
वो तो नदी पर गई है।
मैं कब से कहता हूँ कि उसे अकेले ना भेजा करो, वो एक आवारा चिड़िया के पास जाकर बैठती है, कोई काम धाम नहीं करता है वो। मुझे डर है कि कहीं कोई।
नहीं नहीं लाडो के पापा, हमारी लाडो बहुत समझदार है।
मेरे दोस्त का बेटा है, वो बहुत अमीर है, बड़ा घर है। मैं सोच रहा हूँ कि लाडो की शादी उससे कर दूँ।
ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं लाडो से बात करती हूँ।
लाडो वहाँ से चली जाती है।
लाडो, आपके पापा आपकी शादी अपने दोस्त के बेटे से कराना चाहते हैं, वो बहुत अमीर है बच्ची। फिर मम्मा, मानो चिड़िया भी बहुत अच्छा है, वो मुझसे बहुत प्यार करता है। आपके पापा उसे जानते हैं, वो बहुत आवारा लड़का है, वो कोई काम नहीं करता।
दूसरे दिन जब लाडो के मम्मी पापा भोजन लाने जाते हैं तो मानव चिड़ा उसके घर आता है।
लाडो, ओ लाडो, आजकल कहाँ रहती हो, दिखती नहीं हो तुम?
मानो, मम्मी पापा मेरी शादी करने वाले हैं अपने दोस्त के बेटे से।
तो क्या तुम मुझे छोड़ दोगी?
मैं क्या करूं, आप भी तो कोई काम नहीं करते।
लाडो, चलो हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, फिर सब बाद में सब मान जाएंगे।
मुझे बहुत डर लग रहा है।
कुछ भी नहीं होगा, तुम आधी रात में तैयार रहना, मैं आऊंगा।
ऐसा कहते हुए मानव चिड़ा वहाँ से चला जाता है।
बेटा, हमने अपनी बेटी को बहुत लाड प्यार से पाला है, तुम खुश तो रखोगे ना उसे?
आप चिंता न करें माँ जी, मैं लाडो को बहुत खुश रखूंगा। और आप लोग तो मेरे पिताजी के दोस्त भी थे, इसलिए आप लोग निश्चिंत हो जाएं। हमारी लाडो थोड़ी जिद्दी है, उसकी आप चिंता न करें माँ जी। ठीक है, तो कल बारात लेके आना और मेरी बेटी को ब्याह के लेके जाना।
बेटा, कल तैयार रहना, तुम्हारे पापा रिश्ता तय कर आए हैं, वो कल बारात लेके आएंगे तुम्हारी शादी करने के लिए। पर मम्मा, मैं मानव चिड़िया से शादी करना चाहती हूँ। बेटा, मम्मा पापा हमेशा अपने बच्चों की भलाई सोचते हैं।
आधी रात में मानव चिड़ा आता है।
लाडो, लाडो,
धीरे बोलो।
चलो चलते हैं, आप घबराओ ना, सब ठीक होगा।
लाडो एक नज़र अपने मम्मी पापा की तरफ देखती है और एक नज़र मानव चिड़े की तरफ देखती है।
चलो मैं घोड़ा बनता हूँ और मेरी लाडो मेरे ऊपर बैठेगी।
हाँ, और हम दूर तक जाएंगे और मैं मीठे फल भी खाऊंगी।
हाँ चलो चलते हैं। लाडो क्या सोच रही हो, चलो जल्दी जल्दी चलो।
आप जाए मानो, मैं नहीं जा सकती।
पर पर लाडो।
मैंने कहा आप जाएं यहाँ से।
मानव चला जाता है और लाडो अपने घोंसले में आकर सो जाती है। दूसरे दिन लाडो की शादी हो जाती है। चुच्चू जो उसका पति था लाडो को बहुत खुश रखता है। वो लाडो से बहुत प्यार करता है, वो उसका बहुत ख्याल रखता है। लाडो भी जल्दी ही उससे घुल मिल जाती है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं।
लाडो, मैं आपके लिए नई नौकरानी लाया हूँ। आप गर्भवती हैं, आप आराम करें, आज से आप कोई काम नहीं करेंगी।
आपका नाम क्या है? मेरा नाम मुन्नी है। क्या आपकी शादी हो गई? हाँ, मैंने कल ही मानो नाम की चिड़िया से शादी की और मालकिन उसने आज मुझे काम पर भेज दिया।
ये सुनकर लाडो की आंखें खुली की खुली रह जाती है।
हाँ लाडो, इसका पति मानव चिड़ा एक नंबर का आवारा है, इसे तनख्वाह के पैसे थोड़े ज्यादा दे देना।
लाडो समझ गई थी कि उसके मम्मी पापा के फैसले को मानकर उसने बहुत अच्छा किया था और वो अब अपने पति के साथ हंसी खुशी रहने लगी।